नमस्कार दोस्तों, हिंदी साहित्य सरिता चैनल पर एक बार फिर आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे मेहरुन्निसा परवेज़ जी का संक्षिप्त जीवन परिचय, उनकी रचनाएं और उनकी रचनाओं को याद करेंगे बहुत ही आसान सी trick के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम अपने इस चैनल पर हिंदी साहित्य को छोटी-छोटी ट्रिक्स के माध्यम से याद करते हैं। तो अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। चलिए देखते हैं मेहरुन्निसा परवेज़ जी का संक्षिप्त जीवन परिचय। तो परवेज़ जी का जन्म 10 दिसंबर 1944 ईस्वी को बहेला बालाघाट मध्य प्रदेश में हुआ था। यह हिंदी भाषा की लेखिका हैं और यह उपन्यास और कहानी विधा के लिए बहुत ही प्रसिद्ध हैं। इनकी कहानी संग्रह बहुत ही प्रसिद्ध हैं जो कि हैं आदम और हव्वा, टहनियों पर धूप, गलत पुरुष, फाल्गुनी, अंतिम पढ़ाई, सोने का बेसर, अयोध्या से वापसी, एक और सैलाब, कोई नहीं, कानी बाट, ढहता कुतुब मीनार, रिश्ते, अम्मा, समर, ये सब इनके कहानी संग्रह हैं दोस्तों। इन कहानी संग्रहों में और भी कहानियाँ इनकी संग्रहित हैं। ये सभी कहानी संग्रह इनके परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, तो आप लोग इन्हें बहुत ही अच्छे से याद रख सकते हैं दोस्तों। अब हम लोग देखेंगे मेहरुन्निसा परवेज़ जी के उपन्यास। तो मेहरुन्निसा परवेज़ जी के उपन्यास है आँखों की दहलीज, जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। उसका घर उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी, कोरजा उन्नीस सौ सतहत्तर, अकेला परास उन्नीस सौ इक्यासी, समरांगण दो हज़ार दो, पासंग दो हज़ार पाँच। ये सभी उपन्यास हैं इनके। इनके इन उपन्यासों को हम लोग प्रकाशन वर्ष के क्रमानुसार याद भी रख सकते हैं एक छोटी सी trick के माध्यम से। तो चलिए देखते हैं हम लोग वो trick. तो trick है दोस्तों, आँखों की दहलीज में उसका घर कोरजा, आँखों की दहलीज में उसका घर कोरजा, अकेला पलास समरांगण पास। आँखों की दहलीज में उसका घर कोरजा, अकेला पलास समरांगण पास। इस तरह से हम लोग दो तीन बार रिपीट करेंगे दोस्तों इस trick को, तो ये trick हमें बहुत ही आसानी से याद हो जाएगी। चलिए हम लोग इसकी trick को के उपन्यासों के साथ मैच भी कर लेते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, बिल्कुल सिंपल सी trick है, इसमें कुछ भी हमें याद करने की ज़रूरत नहीं है। सभी पूरे पूरे उपन्यास लिख लिए, बस हमें यहाँ पास से पाशंग याद रखना है। और ये सभी इनके उपन्यास प्रकाशन वर्ष के क्रमानुसार भी हैं हमारी trick में। तो आप लोगों को आज की हमारी ये trick कैसी लगी दोस्तों, आप लोग हमें कमेंट करके बताना ना भूलें। साथ ही अगर आप लोगों ने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। फिर मिलेंगे अपने नए वीडियो में नई trick के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।